हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं आइसोटोप्स, आइसोटोन्स एंड आइसोबार्स के बारे में। अब इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे रेडियो एक्टिविटी के बारे में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसकी डिस्कवरी से। देखिए, इसकी डिस्कवरी ऐसा नहीं कि कुछ प्लान की गई थी। इसके अंदर एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हेनरी बेकेरेल। वो एक दिन कुछ वर्क कर रहे थे, लेकिन वर्क करते हुए क्या हो गया, बारिश आने लगी। तो उन्होंने क्या किया कि जो एक यूरेनियम का सॉल्ट था जिसके साथ वो वर्क कर रहे थे, उसे उन्होंने एक पेपर के अंदर लपेट के रख दिया। ठीक है, एक यूरेनियम का सॉल्ट था, ठीक है, पेपर के अंदर इसको फोल्ड करके रख दिया उन्होंने, और एक फोटोग्राफिक प्लेट थी उसके ऊपर उसे वो रखा छोड़ गए। ठीक है, कुछ दिनों बाद वो आते हैं और वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाते हैं कि ये जो फोटोग्राफिक प्लेट थी, इस फोटोग्राफिक प्लेट पर कुछ रेडिएशंस के उन्हें मार्क मिलते हैं। तो उन्होंने ये सोचने की कोशिश करी कि आखिरकार ये जो रेडिएशंस आ रही हैं ये कहाँ से आ रही हैं। तो उनको इस बात का पता चला कि ये जो रेडिएशंस आ रही हैं, ये जो उन्होंने यूरेनियम का सॉल्ट रखा था एक ब्लैक कलर के पेपर में फोल्ड करके, उसमें से बाहर निकल रही हैं ये रेडिएशंस। तो यहाँ से इन रेडिएशंस को जो किसी भी पेपर के अंदर से या किसी ग्लास या वुड के अंदर से बाहर निकल कर आ रही थी यूरेनियम के सॉल्ट्स में से, ठीक है, ऐसा नहीं कि एक ही सॉल्ट जिनके साथ वो काम कर रहे थे उसमें से निकल कर आई, और भी कोई उन्होंने यूरेनियम का सॉल्ट लिया तो उसमें भी उन्होंने यही पाया कि उनके अंदर से क्या निकल रही है, कुछ रेडिएशंस निकल रही हैं, और वो रेडिएशंस जो है पेपर को भी पास कर जाती है, ग्लास को भी पास कर जाती है, और पास करने के बाद जो ये फोटोग्राफिक प्लेट थी इसे भी अफेक्ट कर देती हैं। तो इन रेडिएशंस को क्या नाम दिया गया, बेक्यूरल रेज। यानी कि बेक्यूरल रेज क्या, कौन सी रेज थी? बेक्यूरल रेज वो रेज थी जो रेडिएशंस निकल रही थी यूरेनियम के सॉल्ट्स के अंदर से। ठीक है, अब ऐसा नहीं कि केवल यूरेनियम ही उसके अंदर है जिसके अंदर से रेडिएशंस निकलती हैं, ये रेडिएशंस रेडियम से भी निकल सकती हैं, उसके अलावा पोलियम, पोलोनियम से भी निकल सकती हैं, थोरियम से भी निकल सकती हैं। तो बहुत सारे ऐसे एलिमेंट उसके बाद डिस्कवर होने लगे जिनके अंदर से रेडिएशंस निकलती हुई दिखाई देती थी, और इन रेडिएशंस को क्या नाम दिया, बेकेरल नाम दिया गया। क्यों? क्योंकि हेनरी बेकेरल ने इसको सबसे पहले फाइंड आउट किया था। अब ये जो रेडिएशंस हैं ये कितने टाइप की मिली? ये रेडिएशंस हमें मिली तीन टाइप की, अल्फा, बीटा एंड गामा। ठीक है, इसमें ये पाया गया कि जो अल्फा रेडिएशंस होती हैं वो किसी पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल की वजह से होती हैं। ठीक है, और जो ये बीटा रेडिएशंस मिली ये हमें नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल की वजह से मिली, जबकि जो गामा रेडिएशंस थी उसके ऊपर कोई भी चार्ज हमें नहीं मिला। तो फिर उसके बाद हमने पूरी की पूरी एक ब्रांच जो है वो बनानी शुरू करी कि भाई कौन-कौन से एलिमेंट हैं जो इस तरीके का फिनोमिना दिखाते हैं और इस फिनोमिना के पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि रीज़न भी तो हमें पता होना चाहिए कि इसके पीछे रीज़न क्या होता है। तो हमने पाया कि कुछ सब्सटेंसेस क्या हैं, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस हैं। ठीक है, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस कौन है? रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस वो हैं ऐसे सब्सटेंसेस जो अपने आप को डीके कर लेते हैं या फिर डिसइंटीग्रेट कर लेते हैं, यानी कि अपना ब्रेकडाउन भी करवा लेते हैं। कैसे? अपने अंदर से स्पॉन्टेनियसली कुछ रेडिएशंस को एमिट करके।
ऐसे सब्सटेंसेस जो अपने आप का डिसइंटीग्रेशन करवा रहे हैं या डीके करवा रहे हैं, जब उनका स्पॉन्ट जब उनके अंदर से एक स्पॉन्टेनियस एमिशन होता है रेडिएशंस का, ऐसे सब्सटेंसेस को क्या कहने लगे हम? रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस कहने लगे। ऐसे रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस के एग्जाम्पल हमने पहले देख लिए, जैसे यूरेनियम है, पोलोनियम है, थोरियम है, ठीक है। तो ये सब क्या है? एग्जाम्पल है रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के। हमने अब इसके अंदर एक ट्रेंड देखा। ट्रेंड ये था कि ज़्यादातर वो एलिमेंट्स जिनका एटॉमिक नंबर 82 से ज़्यादा था, ठीक है, ऐसे एलिमेंट्स जिनका एटॉमिक नंबर 82 से ज़्यादा था, यानी कि जिनके जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स थे वो बहुत ज़्यादा थे नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के, तो हमने देखा कि ऐसे न्यूक्लियस काफ़ी अनस्टेबल न्यूक्लियसेस हैं और उन्हीं के अंदर से ज़्यादातर हम क्या देखते हैं, रेडिएशंस को निकलते हुए देखते हैं, ठीक है। यानी कि ऐसे एलिमेंट्स जिनका एटॉमिक नंबर 82 से ज़्यादा है वो ज़्यादातर नेचर में कैसे मिले हमें, रेडियो एक्टिव मिले। और ऐसे सब्सटेंस को हम क्या कहने लगे, नेचुरल रेडियो एक्टिव सब्सटेंस। यानी कि नेचुरल रेडियो एक्टिव सब्सटेंस कौन है? वो एलिमेंट्स जिनका एटॉमिक नंबर 82 से ज़्यादा है, जिनके न्यूट्रॉन उनके प्रोटॉन से काफ़ी ज़्यादा हैं और वो अपने अंदर से लगातार एक रेडिएशन को निकालते जा रहे हैं, ऐसे ही सब्सटेंस को हम क्या कहने लगे, रेडियो एक्टिव या नेचुरल रेडियो एक्टिव सब्सटेंस कहने लगे। अब इसके अंदर आता है नेक्स्ट पॉइंट कि क्या किसी फिजिकल चेंज की वजह से या किसी केमिकल चेंज की वजह से जो ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस अपना डीके कर रहे हैं, इनका जो रेट है डीके करने का, क्या हम इसको बदल सकते हैं? यानी कि एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है वो अपने आप को डिसइंटीग्रेट किए जा रहा है, उसका डिसइंटीग्रेट होने का एक रेट है। सपोज एग्जांपल के फॉर्म में ले लेते हैं कि वो एक घंटे में अपनी इनिशियल क्वांटिटी का हाफ हो जाता है, तो ये उसका एक पर्टिकुलर रेट हो गया कि एक घंटे में वो इनिशियल क्वांटिटी के हाफ हो रहा है। तो क्या इस रेट को हम अपनी तरफ से बदल सकते हैं किसी फिजिकल चेंज से? फिजिकल चेंज जैसे कि प्रेशर बढ़ाकर घटाकर या टेम्परेचर को बढ़ाकर घटाकर, और या फिर किसी केमिकल चेंज से। केमिकल चेंज में क्या करवाया जा सकता है? केमिकल चेंज में किसी केमिकल के साथ इसकी रिएक्शन करवा के क्या इस रेट को बदला जा सकता है? ठीक है, क्या हम किसी मैग्नेटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड में रखवा कर इसकी इस प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर सकते हैं, या किसी केमिकल ट्रीटमेंट जैसे कि ऑक्सीडेशन वगैरह करके क्या हम इस चीज़ों को चेंज कर सकते हैं, इस रेट को चेंज कर सकते हैं? तो इसका आंसर है नो। ठीक है, हम जो है रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का जो रेट ऑफ डीके है उसको कभी भी चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब कि यहाँ पर जो केमिकल फिनोमिना होते हैं वो किस वजह से होते हैं? जो किसी भी न्यूक्लियस के आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन होते हैं उनकी वजह से होते हैं। इसका ये साफ साफ मतलब है कि जो आउटर इलेक्ट्रॉन है उसकी वजह से कोई भी रेडियो एक्टिव नेचर नहीं होता। तो रेडियो एक्टिव नेचर किसकी वजह से होता है? रेडियो एक्टिव नेचर होता है किसी भी सब्सटेंस के न्यूक्लियस की वजह से। यानी कि रेडियो एक्टिविटी कैसा फिनोमिना है? एक न्यूक्लियर फिनोमिना है।
Radioactivity is a nuclear phenomena और कोई भी सब्सटेंस जो रेडियो एक्टिव होता है, रेडिएशंस जो निकलती है उसके न्यूक्लियस से ही निकलती हैं, यानी कि क्योंकि कोई फिजिकल और केमिकल चेंज से आप रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के डीके का रेट नहीं बदल सकते हो। इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि रेडियो एक्टिविटी इन्वॉल्व ही नहीं है, डिपेंडेंट ही नहीं है आउटर इलेक्ट्रॉन्स पर, क्योंकि जितनी भी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में चेंज आते हैं वो ज़्यादातर इलेक्ट्रॉन की वजह से होते हैं। तो जब वो ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन पर डिपेंड ही नहीं कर रही हैं तो इसका मतलब कि जो रेडियो एक्टिविटी है वो एक न्यूक्लियस डिपेंडेंट फिनोमिना है, ना कि एक outer orbital electron dependent formula है। तो यहाँ पर रेडियो एक्टिविटी एक न्यूक्लियर फिनोमिना हो गई और इसके अंदर कंटिन्यूसली किसी भी एटम के न्यूक्लियस के अंदर से अल्फा या फिर बीटा रेडिएशंस निकलती रहती हैं, ठीक है, और साथ में गामा रेडिएशंस भी इवॉल्व हो सकती हैं, यानी कि या तो अल्फा और गामा साथ में निकल सकते हैं या फिर बीटा और गामा साथ में निकल सकते हैं, अल्फा और बीटा रेडिएशंस यहाँ साथ में नहीं निकलती हैं। अब उसके बाद आ जाता है कि क्या रेडियो एक्टिविटी एक रैंडम फिनोमिना है, ठीक है, बिल्कुल रेडियो एक्टिविटी एक रैंडम फिनोमिना है। कैसे? मान लो आपने बहुत सारा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस ले रखा है, उसके अंदर बहुत सारे रेडियो एक्टिव एटम्स प्रेजेंट हैं। अब हम कभी भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि इनमें से कौन सा न्यूक्लियस है जो कि पहले अनस्टेबल होगा और अपने आप का डीके स्टार्ट कर देगा, यानी कि ये बिल्कुल एक रैंडम फिनोमिना है। हम कभी कोई हमारे पास लॉ नहीं है और हम कभी जज भी नहीं कर पाएंगे कि इन सारे एटम्स में से कौन सबसे पहले अपने आप को डिसइंटीग्रेट करना स्टार्ट कर देगा। तो इसीलिए हम क्या कह सकते हैं कि रेडियो एक्टिविटी एक कैसा फिनोमिना है, एक रैंडम फिनोमिना है। तो इन सब पॉइंट से हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं रेडियो एक्टिविटी के बारे में कि सबसे पहले तो ये एक न्यूक्लियर फिनोमिना है, न्यूक्लियस से निकलती है रेडिएशन। सेकेंडली एक रैंडम फिनोमिना या कोई रूल या लॉ नहीं है जिससे हम पता लगा सके कि पहले कौन सा एटम या न्यूक्लियस जो होगा अपने अंदर से रेडिएशन निकालना स्टार्ट करेगा। किसी भी केमिकल या फिजिकल चेंज से आप रेट ऑफ डीके नहीं बदल सकते रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का, और क्योंकि फिजिकल और केमिकल चेंज जो होते हैं रेट को चेंज नहीं कर सकते, जो कि ये शो करता है कि ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन की वजह से रेडियो एक्टिविटी नहीं होती है। अब हम पढ़ते हैं आगे जो ये रेडियो एक्टिव रेडिएशंस है जिनको हमने नाम दिया है अल्फा, बीटा और गामा के बारे में कि इनका नेचर कैसा होता है। अब इनका नेचर पता लगाने के लिए कि इन पर चार्ज कौन सा होता है, हम एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। एक्सपेरिमेंट में हमें क्या करना है, हमें दो चार्ज प्लेट लेनी है, ठीक है। ये हमने दो मेटल की प्लेट्स ली हैं जो कि चार्ज्ड है, एक पर हमने नेगेटिव चार्ज रखा है, एक पर हमने पॉजिटिव चार्ज रखा है, ठीक है। ये हमने एक लेड बॉक्स लिया है। लेड बॉक्स जो होता है उसमें हमने लेड क्यों लिया है, क्योंकि ये जो होता है केवल रेडियो एक्टिव रेडिएशंस जो होती हैं जहाँ पर ये होल होगा यहाँ से पास हो सकती है, लेकिन जहाँ जहाँ लेड प्रेजेंट होता है लेड जो होता है इनको एब्जॉर्ब कर लेता है, वहाँ से ये रेडिएशन पास आउट नहीं हो सकती, ठीक है। तो यहाँ से हमने एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का सोर्स लिया, यहाँ से हमने देखा कि जो भी अल्फा रेडिएशंस आती है, जो भी रेडिएशंस हैं, उनमें से कुछ रेडिएशन जो होती हैं वो तो नेगेटिव चार्ज प्लेट की तरफ बेंड हो जाती हैं। कुछ रेडिएशंस हमने देखी कि वो पॉजिटिव चार्ज प्लेट की तरफ बेंड हो जाती हैं और कुछ रेडिएशंस हमने देखी कि वो क्या होती हैं, सीधी की सीधी चली जाती हैं। इससे हम क्या कंक्लूड करेंगे, यानी कि कंक्लूजन क्या होगा? कंक्लूजन ये होगा कि ये जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस हम यहाँ पर ले रहे हैं, इसमें से जो रेडिएशंस निकल रही हैं जो कि नेगेटिव की तरफ बेंड हो रही है, ज़रूर उसके अंदर कैसा पार्टिकल है, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, क्योंकि पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल ही कहाँ अट्रैक्ट हो सकता है, नेगेटिव चार्ज प्लेट की तरफ। अब कुछ रेडिएशंस जो कहाँ मुड़ती जा रही हैं, पॉजिटिव चार्ज प्लेट की तरफ मुड़ती जा रही हैं, जिससे ये आइडिया लगता है कि कुछ रेडिएशंस जो होती हैं वो कैसी हो सकती हैं, नेगेटिवली चार्ज हो सकती हैं। और एक दो रेडिएशंस हम ये कंसिडर कर रहे हैं कि ऐसी सीधी चली गई इसके अंदर से, ठीक है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड का उन पर कोई भी असर नहीं पड़ रहा है, तो इसका मतलब ये जो है गामा रेडिएशंस कंसिडर की जाती है और इन पर माना जाता है कि कोई भी चार्ज प्रेजेंट नहीं होता, नो चार्ज इज प्रेजेंट. जो रेडिएशंस जो होती है पॉजिटिवली चार्ज होती है वो मानी जाती है अल्फा रेडिएशंस, और जो रेडिएशन नेगेटिवली चार्ज होती है वो मानी जाती है बीटा रेडिएशन। अब इसके अंदर हमें ये तो पता लग गया कि अल्फा रेडिएशन पॉजिटिवली चार्ज होती हैं, बीटा रेडिएशंस नेगेटिवली चार्ज होती हैं और गामा रेडिएशंस जो होते हैं उन पर कोई चार्ज नहीं होता। लेकिन इसके अलावा एक और चीज़ हम देखते हैं, वो ये है कि जो अल्फा पार्टिकल हैं जब वो किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में गए तो वो नेगेटिव प्लेट की तरफ बेंड तो हो रहे हैं, लेकिन बेंडिंग जो है वो बहुत ही कम हो रही है, जिसकी वजह से हमें ये बात पता लग रही है यहाँ पर कि ये जो अल्फा के पार्टिकल हैं इनका मास काफ़ी ज़्यादा है। जबकि अगर हम बात करते हैं बीटा के पार्टिकल की, तो बीटा के पार्टिकल में जैसे कि हम देख रहे हैं कि बेंडिंग काफ़ी ज़्यादा हो रही है, यानी कि जो भी पार्टिकल लाइट वेटेड होता है उसी में ही बेंडिंग ज़्यादा होती है, यानी कि इसका जो वेट है या मास है इन पार्टिकल्स का वो क्या है, कम है। जबकि गामा जो है वो तो अनडेविएटेड रह गई और वो उसके अंदर वैसे भी कोई पार्टिकल प्रेजेंट होता नहीं है, तो यहाँ पर कह सकते हैं कि इसका कोई पर्टिकुलर मास नहीं है या इसके अंदर ऐसा कोई पार्टिकल नहीं है जिसकी वजह से इसका मास हो। ये केवल क्या रखती है, एक एनर्जी वेव है, ये केवल क्या रखती है, एनर्जी रखती है। जबकि अल्फा और बीटा क्या रखते हैं, अपने अंदर पार्टिकल रखते हैं, और उसमें से भी अल्फा का पार्टिकल जो होता है उसका मास काफ़ी हाई होता है। रदरफोर्ड ने काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल रिसर्च करी किस चीज़ के ऊपर, इन रेडिएशंस के नेचर के बारे में स्टडी करने के लिए। उसमें से एक नेचर तो हमने अभी पढ़ा कि ये जो रेज होती है इन पर किस किस तरीके का चार्ज होता है, ठीक है। हमने ये देखा कि इन अल्फा जो होती है वो पॉजिटिव होती है, बीटा जो होती है वो नेगेटिव होती है और गामा के पास कोई भी चार्ज प्रेजेंट नहीं होता। उसी तरीके का एक एक्सपेरिमेंट है कि जब हम इन रेडियो एक्टिव सब्सटेंस को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर कंसिडर कर रहे हैं कि यही वही लेड बॉक्स है जिसके अंदर कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रखा हुआ है। इसमें से हमने इस रेडिएशंस को यहाँ पर जो निकल रही हैं पास करवाया है एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में। ठीक है, यहाँ पर हम कंसिडर कर रहे हैं कि एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है। ठीक है, ये मैग्नेटिक फील्ड किस तरीके की है, जो मैग्नेटिक फील्ड के जा रही है पेपर के अंदर की तरफ जा रही है। ठीक है, तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर हमने रखा है। तो हम यहाँ पर ये देखते हैं कि ये रेडिएशन अपने आप को सेपरेट कर लेती हैं एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, यानी कि इसमें फिर से वही नेचर देखा गया कि कुछ रेडिएशंस जो होती हैं वो तो अनडेविएटेड चली जाती हैं। ठीक है, कुछ रेडिएशन जो होती है वो बहुत ज़्यादा बैंड हो जाती हैं एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, और कुछ रेडिएशन जो होती है वो बैंड तो होती हैं लेकिन बहुत ज़्यादा बैंडिंग शो नहीं करती। लेकिन इसमें एक और नेचर देखा गया कि कुछ रेडिएशन जो होती है वो लेफ्ट साइड में बैंड कर जाती हैं, कुछ रेडिएशंस जो होती हैं वो राइट साइड में बैंड कर जाती हैं। तो अब हमने ये कंसिडर किया है कि जो लेफ्ट साइड में बैंड कर जाती है वो रेडिएशन कौन सी रेडिएशन है, अल्फा रेडिएशन, जो कि पॉजिटिवली चार्ज रेडिएशन होती हैं। जबकि जो राइट साइड में बैंड कर जाती हैं वो कौन सी रेडिएशन होती हैं, बीटा रेडिएशंस होती हैं, जो कि नेगेटिवली चार्ज रेडिएशन होती हैं। और जो अनडेविएटेड चली जाती है वो कौन सी रेडिएशंस होती हैं, गामा रेडिएशंस होती है, जिस पर कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं होता है।